मिट्टी को तराश कर एक सांचे के माध्यम से ईंटे का आकार दिया जाता है, जिस पर लिखा होता है Shri Ram 2023। वो ईंटा जब पूरी तरह से तैयार हो जाता है, उसके बाद आपको मैं तस्वीरें दिखाऊंगा। ये भट्ठा है जहां पर उस ईंटे को एक निश्चित तापक्रम में, एक निश्चित टेम्परेचर में उसको पकाया जाता है। खूब अच्छे से जब वो ईंटा बिल्कुल पक जाता है, उसके बाद यहाँ से निकाला जाता है और ट्रॉली के माध्यम से उस ईंटे को राम जन्मभूमि परिसर भेजा जाता है, जहां पर उस ईंटे का इस्तेमाल किया जा रहा है। चाहे परकोटे में हो या यज्ञ अनुष्ठान के लिए जो जगह चिन्हित है, वो सभी जगहों पर इसी ईंटे का प्रयोग किया जा रहा है, जिस पर लिखा है Shri Ram 2023। में संदीप जी से कहूंगा एक बार दिखाएं कि ये ईंटें पकने के बाद किस तरह से हो जाते हैं और कैसे इस पर श्री राम का नाम अंकित हो जाता है। देखिए तस्वीरें, देखिए किस तरह से यहाँ पर इन ईंटों को तैयार किया जाता है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से, बहुत ही खूबसूरत तरीके से पूरा प्रोसेस तैयार हो जाता है। उसके बाद ये ईंटें एक ट्रॉली के माध्यम से यहाँ से Ayodhya राम जन्मभूमि परिसर पहुंचाए जाते हैं, जहां पर इन ईंटों का इस्तेमाल होता है। अब मैं पहुंचा हूं उस जगह पर जहां पर मिट्टी तैयार की जाती है। देखिए किस तरह से यहां पर गुणवत्तापूर्ण तरीके से मिट्टी को तैयार किया जाता है। पहले आ, मशीनों द्वारा मिट्टी खोदकर इकट्ठे की जाती है, जो शुद्ध मिट्टी होती है। उसके बाद यहाँ पर देखिए किस तरह से पानी में इस मिट्टी को भिगाया गया है कि कहीं से भी आ, कोई उसमें रोड़े ना रह जाएं, कुछ उसमें रह ना जाए, तिनका वगैरह। पूरी तरह से शुद्धता का पूरा ख्याल रखा जा रहा है। और इस मिट्टी को जब इस ये जब मिट्टी इसमें गीली हो जाती है, जब भीग जाती है, उसके बाद मैं आपको और मशीनें दिखाऊंगा किस तरह से मशीनों के प्रोसेस से ये मिट्टी गुजरती है। उसके बाद इसका ईंटा बनाया जाता है। देखिए ये मशीनें, दो दो मशीनें लगी हुई हैं, ये इस मिट्टी को पूरी तरह से तैयार करती हैं। अक्सर भट्टों पर आप क्या देखते होंगे, पैरों से मिट्टी को रौंदा जाता है, उसके बाद फिर वो मिट्टी तैयार होती है, उस मिट्टी से ईंट बनती है। लेकिन यहाँ पर इन्होंने जिस तरह से आस्था रहती है, जिस तरह से अपने आराध्य को पूजते हैं, इन्होंने पूरा ख्याल रखा है कि कहीं से भी हम उसकी शुद्धता में कोई कमी ना आने दें, इसका उन्होंने पूरा ख्याल रखा है। और ये मशीनें लगाई, यही मशीनें उस मिट्टी को पूरी तरह से तैयार कर देती है, जिससे उस मिट्टी से ईंटा तैयार किया जाता है। आप तस्वीरें देखिए, यही वो मशीन है जिससे उस मिट्टी को तैयार किया जाता है। पूरा एक प्रोसेस है, पूरा एक सिस्टम है किस ढंग से शुद्धता के साथ उस ईंट का निर्माण किया जाए जिसपे श्री राम लिखना है, उस ईंट का इस्तेमाल किया जाए जो रामलला के भव्य मंदिर में लगना है, उस ईंट का इस्तेमाल किया जाए, आ, उस गुणवत्ता का इस्तेमाल किया जाए जिससे राम जन्मभूमि परिसर में जिस पर अनुष्ठान होने हैं, यज्ञ होने हैं, उसको शुद्धता के साथ निर्मित किया जाए। यहां पर पूरा ख्याल रखा गया है कि उस मिट्टी को उस गुणवत्ता के साथ, उस मानक के साथ तैयार किया जाए जिससे उसकी गुणवत्ता सुनिश्चित हो सके। वही साथ ही साथ हमारी आस्था को चोट न पहुंचे, क्योंकि उस मिट्टी पर राम का नाम अंकित होना है, भगवान श्री राम का नाम दर्ज होना है, इसलिए उसकी गुणवत्ता पर भी विशेष ध्यान दिया जाता है। गंगा जल से पहले मिट्टी को शुद्ध किया जाता है, जगह को शुद्ध किया जाता है, उसके बाद आ, मशीन के द्वारा उस मिट्टी को तैयार किया जाता है। बहुत लंबा प्रोसेस के बाद उस मिट्टी को जो तैयार हो चुकी होती है उसको एक सांचे में ढालकर उस पर श्री राम अंकित किया जाता है। और तस्वीरें दिखाएंगे, बने रहिए मेरे साथ India News के लिए।
चाचा क्या नाम है आपका और क्या पद है आपका यहाँ पे?
मेरा नाम सुरेश चंद्र वर्मा है, मैं मुंशी के पद पर हूँ।
अच्छा, आपके यहाँ ये भट्ट भट्टे पर ये श्री राम नाम का ईंट कब से बन रहा है?
ये पिछली साल से बन रहा है, सन 2021 से बन रहा है। जी।
अच्छा, लगभग कितनी ईंटें बन चुकी होंगी अब तक आपके?
पंद्रह लाख ईंटें लगभग बन चुकी हैं।
कैसे गुणवत्ता सुनिश्चित करते हैं कि ईंटें शुद्धता से बने?
ईंट मिट्टी को गलाते हैं, उसमें गंगा जल डाल डालते हैं, जब शुद्ध हो जाता है तो उसको पथाई के लिए भेजते हैं।
अच्छा, अब तक कितनी ईंटें पक चुकी हैं, बन चुकी हैं अपने यहाँ?
अब तक पंद्रह लाख ईंटें बता रहे हैं।
अच्छा, ये ईंटें जो हैं वो केवल रामलला के मंदिर परिसर के लिए जा रही हैं या केवल और लोगों को भी दिया जा रहा है?
ज़्यादातर मंदिर के लिए ही जा रही है। अगर कोई ग्राहक कहता है कि हमको भी चाहिए श्री राम मार का ईंटा, तो उसको भी दिया जाता है।
अच्छा, दो हज़ार बाईस, बाईस जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा है, कैसा उत्सव मनेगा आपके यहाँ?
जी। बहुत अच्छा उत्सव मनेगा, घर घर पर सब लोग दीपक जला करके भगवान का जाप करेंगे।
अच्छा, आप राम का नाम, आप राम का काम कर रहे हैं राम के नाम का ईंट बना रहे हैं।
जी, जी।